गाईस ध्यान देते हैं बढ़ी ऐसे अब ही हम अगले टॉपिक के तरफ बढ़ रहे हैं जैसे बोड के उपर मैंने लिखा हुआ है आपको दिखाई दे रहा होगा फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ अलकोहल तो बात करेंगे फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ अलकोहल की लेकि फिर अलकोहल पनोल इसरो तीनो क 그걸 क्लाशी बाहतैं फिर अुसके बाद रीपरिशन ऑप अलकोहल अब पड़ा था जिसके अंदर यसा अंतर कई सब मिघर थे अब अन musical बना लिया अब अलकॉहल में उसकी फिजिकल प्रोपेटीज क्या होती है यह जानने के लिए आज का तो अगर आपकी फिजिकल प्रॉपर्टी क्लियर नहीं रहेगी तो आपका गलत हो सकता है तो इस ध्यान देखेंगे फिजिकल प्रॉपर्टी के अंदर मैं बेसिकली कौन से टॉपिक डिसकस करने वाला हूँ वह मैंने लिग की रखा हुआ है आपको दिख रहा होगा सबसे के लिएं के लिएंटर मेंबर हमिर की बात करेंगे अब यह लोगर नियुक्री क्या है तो उसे अलकोल की जिन में कारवन एक्टम कमें उन्हें हमलोर अलकोहल कहेंगे और और गाई जैसा आगे बढ़ेंगे CS3, CH2, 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 OH आप इसमें देख सकते हैं, 2, 3, 4, 5, 6, खुड़ों 6 कारबन हैं, मतलब बहुत सारे कारबन हैं, तो इसलिए हम इसको हैर में बढ़ेंगे लगबख ऐसा कंसिडर किया जाता है, कि तीन कारबन तक के, अभी जो नए बुक है उसके अंदर तो तीन कारबन तक के बोला है, पुराने वाले बुक में चार बोलते थे, तो ऐसे तीन चार कारबन तक के, तो हम नए बुक के हिसाब से अगर चलेंगे, तो तीन कारबन अगर सब्सक्राइब रहेंगे तों इसे Τीन या तीन से कम ऊहेंगे त HEY तो बने को Is सबस्क्राइब हैं मुझे इसे ही सजरता मोल्कुल लिकहने कि यह कि पैस्जर ₹ seeking Egypt हैं इसे का दुसरा अब इसका फेसरिया देखें यह दो म選super तो just और ये टो ये ये की पिकीडी हमने इसका कि सबुचऻूँ मैं आप से ikiding जादा है और में यह सबंस्कुर्फेस एरिया ज्यादा है Dest Formation तो इसका एक दूसरा मोलिकुल इन दोनों के बीच में जो क्राइकशन रहेनी यह कम रहेगा क्योंकि इसका surface area कम है surface area कम रहेने से guys force of attraction कम रहेगा तो molecule की बीच में अगर force of attraction कम रहेगा तो molecule थोड़े दूर रहेंगे दूर रहेंगे मतलब या तो वह gaseous state में रहेंगे या फिर आपके liquid state में रहेंगे तो basically alcohol जो है वह liquid state में mostly exist करता है अगर वह lower alcohol है तो अब तो 3-carbon वाला अलकोल देखा जाए इथाइल अलकोल मिथाइल अलकोल प्रोपाइल अलकोल तो यह आपके 3-carbon तक क्या alcohol है यानि कि lower alcohol है लोर अलकोल में carbon कम होने के वज़े से उनका surface से लिए कम होता है इसलिए उसका एक molecule और दूसरा molecule आपस में कम course of attraction पजस करते हैं इसलिए वह दूर होते हैं इसलिए attraction कम होने से distance उनका जादा होता है इसलिए वह आपके liquid state में exist करते हैं तो हम कहेंगी कि जो lower alcohol होते हैं पहले दूसरा थोड़े से toxic भी होते हैं और liquid state में exist करते हैं और alcohol का specific smell होता है उससे हमें पता चल जाता है alcohol का ही smell है जैसे spirit का आप देख लीजिए या फिर आप अब मिथैनौल का देख लीजिए जितने भी अलकॉल है उनका specific distinguishing smell होता है जिससे हमें पता चल जाता है कि यह alcohol ही है तो अलकॉल का पता चल जाता है कि अलकॉल का ही smell है तो हम कह सकते हैं उनका खुद का smell होता है यानि कि अलकॉलिक ओडर होता है ऐसे भी कह सकते हैं तो हम क्या कहेंगे लोर मेंबर के बारे में लोर मेंबर मतलब ऐसे अलकॉल जिनके अंदर अप्टू 3 कार्बन है वह लोर होने के वाज़ेसे उनका surface सिरियक कम होता है surface सिरियक कम होने के वज़े से आपस में force of attraction कम पजिस करते हैं force of attraction कम पजिस करने से molecule दूर होते हैं इसलिए lower alcohol जो है वह बेसिकल यापके liquid state में होते हैं दूसरा वह colorless होते हैं तीसरा थोड़े से toxic होते हैं हाइल अलकोल देख लिए अगर आदमें पीलेगा तो शाहिद मर जाएगा और उनका एक distinguished order होता है यानि कि उनका खुद का alcoholic order होता है सेम टू सेम गाइस higher alcohol के लिए higher alcohol भी आपका colorless होता है वह भी थोड़ा सा toxic होता है और उसका उसका भी smell अगर बात किया जाए तो उसका higher alcohol आप समझ चुक्या होंगे क्योंकि higher alcohol surface area बहुत ज्यादा होता है अब surface area ज्यादा रहेगा तो इसका एक molecule और गाइस इसका दूसरा molecule आपस में ज्यादा force of attraction पुझेश करेंगे और वह जितने ज्यादा force of attraction आपस में पुझेश करेंगे उतना ही ज्यादा वह एक दूसरे के पास आएंगे अगर वह एक दूसरे के पास आजाएंगे तो उनके बीच का distance कम हो जाएगा और उनके बीच का इंटर molecular distance कम हो जाएगा तो obviously वह molecule liquid से solid में convert हो जाएगा तो कहना higher alcohol जो होता है उसका surface इरिया जादा होने के वज़े से उनके विज़े force of attraction जादा होता है जिस वज़े से molecule पास आते हैं इसलिए वह solid state में होते हैं तो guys पहले दो point हमने discuss कर लिए lower alcohol colorless toxic liquid होते है उनका alcoholic order होता है यानि के smell होता है higher alcohol की भी बात करेंगे तो colorless toxic थोड़े से less toxic होते हैं वह solid में होते हैं और उनका भी alcoholic order यानि के distinguishing order होता है जिससे पता चल जाता कि alcohol है पहले दो point के बाद अभी guys बात करेंगे तीसरे और सबसे important point का जिसका नाम है boiling point बहुत ही ज्यादा important है और क्यूंकि आप देख पा रहे होंगे कि alcohol का जो तीसरे नंबर का point है boiling point चोथा भी boiling point है और 500 solubility है फिलाल तीसरे point पे अभी हो boiling point की बात करेंगे तो अलकोहल का boiling point जो होता है वो अलके, अलकाई हलाइड, इथर और अल्डियाइड इन चारों से ज्यादा होता है अब इसका क्या कारण है बता देता हूँ पहले थोड़ा अलकोहल को एक बाद डिसकस कर लेते हैं अलकोहल का जनरल फॉर्मूला अभी ऐसा हम लिगते हैं ज की negativity ज्यादा है इसलिए ओ क्या कर लेता है इस bond के जो दो इलेक्ट्रॉन से उसको थोड़ा सा अपने तरफ पोलराइज कर देता हाला कि यह कोईलेंड बॉन्ड है अगर बॉन्ड कोईलेंड है तो उसके अंदर एक oxygen का इलेक्ट्रॉन एक hydrogen का इलेक्ट्रॉन दोनों ने oxygen की negativity थोड़ी ज्यादा होने के वज़े से oxygen इस bond के एलेक्ट्रॉन थोड़ा सा अपने तरफ ले लेता है मतलब अपने तरफ पोलराइज कर देता है इस वज़े से oxygen के ऊपर थोड़ा सा निगेटिव चार्ज जाने कि पार्शियल निगेटिव चार्ज जाता है जिससे मैं देल्टा निगेटिव से रिपेजेंट किया है और हाइड्रोजन से वो थोड़े दूर चले गए इसलिए हाइड्रोजन के उपर पार्शियल पॉजेटिव चार्ज आता है अब इस बॉन्ड में हुआ क्या तो इस बॉन्ड के जो इलेक्ट्रॉन थे थोड़े से oxygen के तरफ पोलराइज हो गए इसका मतलब यह बॉन्ड पोल्र कोवैलेंट बॉन्ड है कोवैलेंट तो पहले से था लेकिन बॉन्ड के दो कि और निगेटिव पॉजेटिव निगेत्व गॉजे 및 मुजे से जो ओखен आपका जो ओएज ग्रूप यह पोलर होता है और यह पूरा मॉलिक्यूल पोलर कोवेलेंट मॉलिक्यूल बन जाता है अब क्योंकि यह मॉलिक्यूल पोलर इसके अंदर चार्जेस हैं तो होता क्या है गाइस कि अल्कॉल का यह एक मॉलिक्यूल और ऐसे अल्कॉल का दूसरा मॉलिक्यूल जैसे कि मैं यहां प एक alcohol का electro positive hydrogen और दूसरे alcohol का electro negative oxygen आपस में force of attraction पोजेस करते हैं क्योंकि positive negative के तरह अट्रैक्ट होता है और आपको बहुत अच्छे से मालू में अगर एक molecule का electro positive hydrogen और दूसरे molecule का electro negative दूसरे molecule का electro negative nitrogen या फिर oxygen या फिर fluorine तो guys मैंने क्या का एक molecule का electro positive hydrogen दूसरे molecule का electro negative nitrogen oxygen या फिलोरिन अगर आपस में attraction पोजेस कर रहे है है या तो hydrogen nitrogen या फिर hydrogen oxygen है या फिर hydrogen fluorine है अगर ऐसा attraction हो रहा है एक molecule के electro positive hydrogen और दूसरे molecule के electro negative nitrogen oxygen या फिर fluorine के बीच में फिर हो रहा है तो इस attraction को हम teammates molecular hydrogen bond कहते क्या कहते गाइस Inter molecular hydrogen bond यह Inter molecular hydrogen bond आपका अल्कोहल बनाता है तो एक मोलेक्वल को morphositive hydrogen और उसी अल्कोहल के दूसरे मोलेक्वल का Electronegative oxygen आपस में Inter molecular hydrogen bond बनाता है जिस वज़े से अल्कोहल के मॉलेक्वल एक दूसरे के साथ ज़्यादा associated होते हैं इसी वज़े से उनको अगर अपने को boil करना है तो boil करने के लिए हमें उनको ज़्यादा energy देनी पड़ती है अगर energy यानि heat ज़्यादा देना पड़े तो उसका obviously boiling point भी क्या रहेगा ज़्यादा रहेगा इसलिए alcohol का boiling point ज़्यादा होता है किस से ज़्यादा होता है अलकेन, alkyl chloride, ether and aldehyde तो आप से किसी ने पूछा सर अलकेन, alkyl chloride, ether and aldehyde से क्यों ज़्यादा होता है तो guys सिदे सिदे कह देना अलकेन रहे या alkyl chloride रहे या फिर आपका ether रहे या aldehyde ये चारो hydrogen bond बनाते नहीं है ये चारो आपस में यानि कि alkyl chloride, alkyl chloride, alkyl chloride के साथ इधर, ether के साथ या aldehyde, aldehyde के साथ intermolecular hydrogen bond बनाता नहीं है इस वज़े से इनका boiling point कम होता है क्योंकि इनके अंदर hydrogen bond नहीं बनेगा तो molecule में association ज़्यादा रहेगा ही नहीं इसलिए उसको boil करने के लिए नर्जी ज़्यादा नहीं देना पड़ेगा इसलिए उनका boiling point क्या रहेगा कम रहेगा वहीं बात करेंगे boiling point अप alcohol की तो alcohol में hydrogen bond होने के वज़े से intermolecular attraction ज़्यादा रहेगा जिस वज़े से उनका boiling point भी क्या रहता है ज़्यादा होता है तो पहली बात हमने क्या देखी कि alcohol intermolecular hydrogen bond बनाता है जिस वज़े से alcohol का boiling point alkane, alkylalide, ether and aldehyde से क्या होता है ज़्यादा होता है अब सारे aldehyde से या सारे ether से सारे alkylalide से सारे alkane से ज़्यादा होता है क्या? ऐसा नहीं है उसमें भी twist है थोड़ा सा ध्यान देखे बढ़िया से देख लिजएगा वर twist क्या है जैसे कि उधारन के तोर पर एक हाथ कोई मैं alcohol ले लेता हूँ जैसे कि मान लीजे कि मैंने alcohol ले जिया आपका ये CH3 CH2 OH ये अल्कोल ले लिया इसका molar mass निकाल लेके दो कार्बन है एक कार्बन का 12 तो 2 का 24 हो जाएगा 6 हाइड्रोजन है एक हाइड्रोजन का 1 तो 6 हाइड्रोजन का 24 और 6 तीस हो जाएगे और ऑक्सिजन का 16 तो ये 46 हो जाता है अल्मोस्ट वही बात करेंगे दूसरा अल्डियाइड ले जाते काईस CS3 CHO ले लो ये अल्डियाड या इसमें 2 कार्बन है 2 कार्बन का 12 तो 2 हो जाएगा और ये 4 हाइड्रोजन का 4 तो 2 तो 4, 28 हो रिसो ला 44 हो जाएगे अब तीसरा इथर ले ले लेते गाईस CS3 OCS3 इसमें अगर देखेंगे 2 कार्बन का 12 तो 2 हो जाएड्रोजन का 6 तीस और और उक्सियन का 16,46 हो जाएगा मोलर मस्तिक कलरों में और फिर उसके बाद अलकेन ले ले लेते हैं C2H6 या फिर C3 है इसके अंदर तीन कार्बन का 36 और 8 हाइड्रोजन का 8 तो 36 हो जाएगे अब रहा होई आपका अलकाइललेट एक आपको या अलकाइललेट ले लो यह ले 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 लेते मैं अलकाइललेट लेकाँ CS3 CH2 बड़ा हो जाएगा CS3 CL ले लेते सिधा सिधा अब इसके अंदर देखेंगे तो कार्बन का 12 है और तीन आड्रोजन का तीन 15 और यहां के क्लोरिन का 35.5 तो एप्रॉक्जिमेटली 50.5 हो जाएगा तो अगर इनके मोलर मासा ध्यान से देखेंगे तो इसका गाइस 44 अलकोल का 46 अल्डियाइड का 44 इथर का 46 अलकेन का 44 और अलकेनलाइड का 50.5 तो इनके अप्रॉक्जिमेटली मोलर मासे सेम हैं तो ऐसे अल्डियाइड इथर अलकेन या अलकेनलाइड ऐसे अल्डियाइड इथर अलकेन या अलकेनलाइड जिनके मोलर मास अप्रॉक्जिमेटली क्या है सेम है या इकोल टू अलकोल है तो अलकोल का जितना मोलर मास है अगर उन्हीं के इकोल टू या उसी के आसपास अप्रॉक्जिमेटली उसी के असपास अल्डियाइड, अल्कैललाइड, अल्कैन, इथर का अगर मोलर मास है तब अल्कोहल का वोईनिंग पॉइंट उनसे ज्यादा होता है क्योंकि अल्कोहल हैड्रोजन बॉंड बनाता है और बाकी हैड्रोजन बॉंड बनाते हैं नहीं है अगर इसके अंदर आपने ऐसा कर दिया कि ये इथर ले लिया और इथर में 10-15 कर्बन ले लिया तो भाई उसका सर्फेस एरिया जदा हो जाएगा अगर सर्फेस एरिया उसका जदा हो जाएगा अगर इसका सर्फेस एरिया हो गया मान लो तो इथर होने के बावजुद इथर का हैड्रोजन बॉंड न बनाने के बावजुद भी इथर का बॉइलिंग पॉइंट अलकोल से ज़्यादा रहेगा अगर इथर में बहुत सारे कर्बन लिये इसलिए ज़रूरी है ये पॉइंट बोलते समय कि बॉइलिंग पॉइंट आफ अलकोल जो है अलकेन अलकाइल एथर अल्डियाइड से ज़्यादा तो होता है लेकिन वही अलकेन वही अलकाइल एथर या वही अल्डियाइड जिनका मोलर मास हूँ-अल्मोसिक्वाल तू अलकोहल है उननी अंडियाइड एथर लकाइलेड या फिर अलकेन उनी का बोलिंग पॉइंट अलकोहल से कम great यानि कि अल्कोहल का boiling point इन चारों से क्या होता है ज्यादा होता है क्योंकि alko , hydrogen bond बनाता है यह चारों hydrogen बनाते नहीं है अब दूसरा point है वाई चौछे नमबर का point देखें गे तो वह भी boiling point वाला है लेकिन उसमें बताया गया है molar mass और hydrogen bond अब hydrogen तो मैं एक्स्प्लेइन कर चुका हो आपको कि अल्कोहल जो है हाइड्रोजन बांड बनाता है जिस वज़े से अल्कोहल का बॉइनिंग पॉइंट अलकीन अलकाइलेलेट एथर और डियाइट से ज्यादा होता है लेकिन यह जो मुलर मास वाला पॉइंट यह देख लोगाइस के हैं जैसे कि देख लिए दें CS3 वाइच इसका मुलर मास निकालीजिए इसका मुलर मास कारबन का 12 चार हाइड्रोजन का 4 16 हो जाएगा ऑक्सियन का इसका मुलर मास बढ़ते जाएंगे तो आप कारबन देखो बढ़ते जा रहा है अब कारबन बढ़ेंगे अल्कॉल के अंदर तो उसका मुलर मास बढ़ते जा रहा है एक अब कि बढ़ता है उसका बढ़ता है इसलिए बढ़ता हैं अध्याय को एक अब कि यूद्ध बढ़ते हैं ऐं सर्फिया सर्फिया अगर बढ़ता कि इसका फोर्स बढ़ेगा that force of attraction is called as vendor wall force of attraction जो सर्फिस area के वज़े से आता है वो बढ़ने के वज़े से molecule एक दूसरे के साथ ज्यादा associated रहेंगे इसलिए उनका boiling point क्या रहेगा ज्यादा रहेगा उसके बाद अगला point guys देख लेते हैं वह solubility वाला बहुत ही important point solubility वाला तो इसके अंदर देखते हैं कि क्या क्या कहा हुआ है वाई solubility वाले point के अंदर अपने को बोलते हैं कि लोवर वाले जो अल्कोहल है पहले तो solubility के बाद हम क्यों कर रहे देख लेते हैं यह CS3OH लेलो अल्कोहल लेलो अब आपको अच्छे से माल में अल्कोहल जब हम पाने में मिलते हैं हमें मिलाना नहीं है अगर मैन लेते कि किसी बद ये ब हमेरे में पारफ Summit आप идеonosor समय प्सकतना है को जाप समय हेसके सब्सक्राइए आरे, जाओने कल़न दोता है, हिड्रोशन कर समय है तो गाइस अगर बात करेंगे CS3 OH में एक अल्कोल ले लिया एक यह कारबने मतलब लोगर अल्कोल है अगर वाटर के साथ ले लिए तो आपको बताने की मुझे जरूरत नहीं है कि वाटर के साथ कैसे अच्छे से मालम है वाटर के अंदर भी यह निगेटिव तो यह क्या रहे और वाटर का इलेक्ट्रो पोजिट्व हाइड्रोजन आपस में अट्रैक्शन पजिस करके हाइड्रोजन बन बन अगर बन गया इसका मतलब वह उसको पसंद कर रहा है याने कि यह इसके अंदर सुलिबल हो जाएगा तो ऐसे लिक्विड जो एक दूसरे के साथ कोई भी फ बॉल देना कि और पॉंट पानी के साथ एड्रोजन बनता सक्यां की इसलिए आलकॉल पानी के अंदर स्लिबल हो जाता विकिन उसके पहले मैं ने आपको पॉइंट बता दिया पॉलर वाला वह यह था कि यालकॉhol पोलर मॉलीकूल होता है और वाटर भी पोलर होता है इसल फिर उसके बाद तो करबन वालाAg कि बाद चार करबन वहला अब जिएन से देखना बाइस है है अलकॉol के अंदर दो चीजे होती है एक यह वाला part यह part o,h जिनके अंदर oxygen पे negative hydrogen के उपर positive तो यह part के अंदर charges है यानि कि electronegative oxygen और electro positive hydrogen है यह polar part है और polar part यह है और water भी polar है तो यह polar part water को पसंद करता है runter is polar part को पसंद करते हैं इसले एक दुसरे के अंदर स्व वली बलते हैं और यह water को पसंद करता है इसलहे इसलिए पार्ट को मैं hydrophobic हydiमाइद नौन पोलर है यह पानी के इंदर वक होगा नहीं इसलिए पानी पान को पसंद को पसंद करेंगaning तो होता क्या है गई जब अमरा लोर अल्कोल है अगर आप इसके अंदर देखेंगे एक कारबन दो तीन कारबन तो अप्टू थ्रीकारबन वाला जो हमारा अल्कोल होता उसमें यह है। defence मतलब इधर वाले ये यौई यौई यौप यौई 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 Không कुढरां World यौई यौई आपटरी जो पॉपिक confupp निंदा है अंदर लगा है। यह आँड्रोफोबिक पाइट उतना बड़ा होता नहीं है इसलिए नौन पोलर पाइट जो इतना बड़ा नहीं होता है इसलिए तिन कारबन tapped के वाल अच्छा कासा पानी के अंदर स्akersम लेकिन जैसे आफ़ोबिक पारड के अंदर चाहर कारबन आज कारबन छे कार्बन, साथ कार्बन एंड सो अन ऐसे कार्बन बढ़ते जाएंगे तो हाइड्रोफूबिक पार्ट इस ओएच के सामने यानि कि हाइड्रोफिलिक पार्ट के सामने बढ़ा हो जाता है और यह हाइड्रोफिलिक पार्ट छोटा हो जाता है नहीं कि वह एस गुरूप छोटा हो जाता है उसके सामने जैसे-जैसे कारबन पड़ेंगे तो कारबन के बढ़ने के वजह से आपका हाइड्रोफोबिक बढ़ा होते जाएगा और अगर आपका बढ़ा हो गया तो अल्कोहल की साइज भी बढ़ेगी और अ अच्छे का से पाने के अंदर सुलीबल हो जाते हैं लेकिन जैसे जैसे उनके अंदर कारवन बढ़ जाते हैं कारवन बढ़ने के सामने उनके अंदर का हाइड्रोफोबिक पार्ड का साइज बढ़ा हो जाता है जिस वजह से अल्कोहल की सुलीबलिटी पाने में कम हो जाती है यह पहला कारण दिना दूसरा कारण logical reason था यह हमारा दूसरा कारण क्या है हमेशा याद रखना जैसे जैसे alcohol की size बढ़ती है वैसे वैसे उसकी solubility कम होती यानि कि size is inversely proportional to solubility we can say और size किस पर depend करेगी number of carbon पर depend करेगी तो देखो मैं क्या कहूँगा मैं पहली बात तो कहूँगा जैसे number of carbon बढ़ेगी वैसे वैसे alcohol की solubility बढ़ेगी कि कम होगी जैसे जैसे number of carbon बढ़ेगे तो alcohol की solubility कम हो जाएगी carbon बढ़ने के साथ साथ alcohol का molar mass बढ़ेगा तो molar mass बढ़ने से भी alcohol की solubility कम होगी तीसरी बात क्या कहेंगे हम कि जैसे जैसे carbon बढ़ेगे वैसे-वैसे molar mass बढ़ेगा वैसे-वैसे size बढ़ेगा और alcohol की solubility कम हो जाएगी चौथी बात हम क्या कहेंगे गाई ज्यान देना बड बड़ी इंपॉर्टेंट बात है वो क्या हो जाता है दिखा देता हो आपको अब ध्यान लास्ट पॉइंट है बड़ा ही इंपॉर्टेंट पाट है तो यह मैंने अलकुल लिखा गई लिखेंगे अब यह बॉण्ड जो है यह ज्यादा पुलर होगा कि यह वाला बॉंड ज्यादा पुलर होगा तो पहला क्यों पॉलर रहेगा क्योंकि और यह ऑक्सिजन जो है हाइड्रोजन से इलेक्ट्रोन लेगा क्योंकि ऑक्सिजन की निगेटिविटी ज्यादा है इसके पर पार्शल निगेटिव और पार्शल पॉजिटिव चार्ज आएगा इधर यह जो है छोटा अलकाइल ग्रूप है उतना बड़ा अलकाइल ग्रूप नहीं इसलिए इसको इलेक्ट्रोन ज्यादा नहीं दे पाएगा तो इसका चार्ज जो है वो उतना कम नहीं होगा क्योंकि अगर इसने इलेक्ट्रोन दे दिये तो क्या हो जाएगा इधर से अगर इलेक्ट्रोन मिलते हमेशे याद रखना ऑक्सिजन को जो अलकाइल ग्रूप लगा है अगर वो अलकाइल ग्रूप ऑक्सिजन को इलेक्ट्रोन दे देगा तो ऑक्सिजन इधर से ज़्याद कम हैं Less polar बन जाएगा तो इसकी solubility भी क्या रहेगी पानी के अंदर कम रहेगी अब ऐसा है कि हाँ पे इस oxygen को CS3 छोटा वाला याल गुरूप है क्योंकि एक करभन वाल याल गुरूप सी अस्तरी oxygen को ज्यादा वाइडरीजैसरी बात यहां पर करेंगे दूसरे एक्जामपल में आप देख लो तो पूलराईजेशन कम होजाएगा तो रहेंगे तो फानी के इंदर 민ब नहीं पंटाइख तो पाइंगे सब् handling आइप जब seemed सब्सक्राइब सब्सक्राइब अगरिप सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो हbe INS जिसील्पा डुप तो फीजिकल के अंदर हमने क्या है एक बाल जरह क्विकली रिवाइस कर दो फट यह पढ़ा सबसे पहले भी अबने फीजिकल प्रहपीटीष के अंदर कहा था कि जो लोवर मिम्बर होते यानि कि अप्टू 3-¨ वाले आलकोल होते हैं वो कलार लेस लिक्विड होते हैं उसके बाद थोड़े से toxic होते हैं और उनका एक alcoholic order होता है distinguished smell होता है जिससे पता चल जाता है particularly alcohol यह alcohol का ही है उसके बाद higher member मतलब ऐसे alcohol कि जिनके अंदर 3 से ज़्यादा कार बनाई कुछ book chart से ज़्यादा भी बोलते हैं अपने नए book के अंदर 3 बोला इसलिए हम 3 बोलेंगे तो ऐसे alcohol जिनके अंदर 3 से ज़्यादा carbon है वह higher alcohol होते हैं जो भी colorless होते हैं लेकि liquid नहीं बलकि solid में होते हैं और उनका भी distinguishing smell होता है और उतने ज़्यादा toxic नहीं होते हैं कि थोड़े से होते हैं दूसरी बात करेंगे कि solid क्यों होते हैं और laws allowing liquid क्यों था हमने पहले बात कर रहा है लोज़ा करबंब कम होने से surface area कम होता है जिस वजह से liquid state में होते हाई रखालों के अंदर carbon ज़ादा होने के लिज़जे से सर्फेस हेरिया जादा होता है जिस वज़े से वो सॉलीड स्टेट में चले जाते सर्फेस हेरिया से क्या आप अमने डिसकर्स किया था लोर वालों का सर्फेस हेरिया कम होने से वही बूसरे के साथ सब्सक्राइब करने के लिए इनर्जी ज्यादा देनी पड़ती है और साथी में बहुत पास आ जाते हैं इसलिए वह सॉलिट स्टेट में होते हैं अगला बात किया था हमने सब्सक्राइब करने के लिए इनर्जी ज्यादा देनी पड़ती है और लेकिन अगर आप अगर आप अलकोल के बोलिंग पॉइंट को अलके लिए इथर या डियाट के साथ कंपेर कर रहे हो तो ऐसा ही अलकोल लेना और ऐसा ही अलके अलकोल लेडिधार या डियाट लेना कि जिनके मॉलिकिलर मस अलमोस्ट क्या रहेंगे सेम रहेंगे उसके बाद गाइस अगला पॉइंट हमने बोला था चौधे नंबर वाला वो है बॉइलिंग पॉइंट मोलर मस और हाइड्रोजन बॉन पे कैसा डिपेंड करता है मैंने बताया था अगर एक मॉलिकुल का इलेक्ट्रो पॉजिटिव हाइड्रोजन और दूसरे मॉलिकुल का इलेक्ट्रो निगेटिव नाइट्रोजन ऑक्सिजन या फिर फ्लोरीन आपस में अगर अट्रैक्शन पजिस्ट कर रहे हैं तो इस अट्रैक्शन को हम इंटर पार्ण कहते हैं उसके बाद मुलार्मास के बारे मैंने काथा हमने का ओता लयर अलुकॉल तो कार्बन कम रहेंगे जैसे जैसे अलकॉल में कार्बन बढ़ते जाएंगे जैसे एक कार्बन है फिर दो कार्बन है तीन कार्बन है चार कार्बन है तो कार्बन बढ़ने से उसका molar mass भी बढ़ेगा और carbon बढ़ने से molar mass बढ़ रहा है साथ में surface area बढ़ेगा जिस वज़े से molecule molecule की बीच में force of attraction बढ़ेगा क्योंकि surface जो है वो vendor wall force of attraction पज़स करता है तो जैसे जैसे alcohol के अंदर carbon बढ़ते जाएंगे carbon बढ़ने के वज़े से surface area बढ़ेगा molar mass बढ़ेगा जिस वज़े से molecule के बीच में attraction बढ़ेगा और इसलिए उनका boiling point भी बढ़ेगा तो molar mass के बढ़ने से boiling point बढ़ता है solubility के last बात की थे हमने हमने कहा था alcohol polar molecule है alcohol अगर खुद polar molecule है तो इसको भी polar solvent पसंद है क्योंकि like dissolve like roll के साबसे polar polar में solubility बढ़ता है alcohol क्यों polar है क्योंकि alcohol का जो OH bond है इसमें oxygen के negativity ज़्यादा है oxygen hydrogen से electron polarize करता है इसलिए OH bond आपका polar bond है तो alcohol पूरा polar molecule होने के वज़े से उसकी solubility water में क्या होती है ज्यादा होती है क्योंकि water भी polar है लेकिन कौन से alcohol ऐसे alcohol जिनमें up to three carbon है एक carbon, दो carbon, तीन carbon up to three carbon वाला जो alcohol है उसके अंदर उसकी solubility पानी में ज्यादा इसलिए होती है क्योंकि alcohol के जो दो पार्ट हमने डिसकूस किये एक अलकाइल ग्रूप मतलब जो पानी को पसंद नहीं और पानी इसे पसंद नहीं करता वो हाइड्रोफोबिक पार्ट है और OH मतलब हाइड्रोफिलिक पार्ट है जो पानी के अंदर solubile होता है पानी के सथ हाइड्रोजन बार्ड बनाता है अगर लोवर अलकोल है अप्टो थ्री कार्बन वाला अगर अलकोल है तो उसमें हाइड्रोफोबिक पार्ट है नहीं कि अलकाइल ग्रूप छोटा होता है इसलिए उसकी solubility पानी में ज़्यादा होती है लेकिन जैसे चार पांच छे साथ आठ कार बनाने लगते हैं हायर अलकोल होता है उसकी solubility पानी में कम होनी लगती क्योंकि हाइड्रोफोबिक पार्ट बढ़ेगा तो पानी उसको पसंद करेगा नहीं अपने पॉलराईजीशन ज्यादा होता है पॉलराईजेशन बढ़ेगे है जैसे कारबन बढ़ नेंगे कके होजेगी क्या होनी कम हो जाएगी तो guys यह थी है हमारी physical properties of alcohol इसके बाद हम reactions of alcohol देखेंगे क्योंकि हमने alcohol बना लिया preparation of alcohol में physical properties में alcohol के बारे में जनकरी ले लिए क्या होता है कैसे होता है अभी हम alcohol किसी किस के साथ react हो सकता है यह हम अगले वीडियो में देखेंगे अगला हमारे topic रहेगा reactions of alcohol जिसके अंदर अलग-अलग compounds के साथ अवाल पोल की reaction discuss करेंगे तो आज के लिए guys इतना ही thank you so much